गुडी इनी अविडिवान, वेलकम तो दिस निव वीडियो और आज आपन स्केलर्स एंड वेक्टर्स हैचा एक क्विक रिविजन करना रहे खुब छोटा टॉपीक हाहे, एक क्वेस्टिन कंफर्म्ड आहे अन हरदले ट्क ऐओ तो खुबुग रिविजन करना रहे अगे मट सब्राक्शन में एडिशन मदे कंसेडर करतो सो मल्टिप्लिकेशन और एडिशन है दोनस पाट रहे ले आथा एडिशन बदल आपन एक दोन पाट में टर डिसकस करो और एडिशन वरती थोड़ा जासते वेल दियू करण कि अगे मल्टिप्लिकेशन वरती खूब सारे प्रशन बनू शकता सगयात पहिला विविल सार्ट विद इडिशन पाट ओके दाट इस नाथिंग बद कंपोजिशन अफ वेक्टर वेक्टर बैसिकली अदिशन करने साथhait अपन आप लेकटे वेक्बेकटे टूल साहे वेक्टे लोज अहे सो अप लेकर तीन स्टैंडर लोज ल्सागया नलाई यह ट्राइंगल लो पैरल्लेखम लो ग्राइंगल लो आंगी तीन लॉज आपन जनरली यूज करतो बट या तीन लॉज मदे पहला जो ट्राइंगल लॉज आणि जो पॉलिगान लॉज आए ये ग्राफिकल लॉज आए ग्राफिकल मंझे काई तैना ग्राफ वर्ती ड्रॉज करून रिजल्टन्ट करता है तो त्याचा मदे मैगनिट्योड चाडने चा प्रोविजन नहीं यू कैनाट फाइंड मैगनिट्योड यूजिंग एनी पर्टिगुलर फॉर्मिला आपन ट्राइंगल लॉज आणि पॉलिगान लॉज फक्त ग्राफिकली ड्रॉज करून करून सॉल्ल करूं शक्त जसकी सपोज त्युम्हा लॉज क्वेस्चेन विचारला कि यहा दोन वेक्टर्स लाड एड करा, हाद वेक्टर पार रहे और वेक्टर क्योकर चरा है तो ह्वेक्टर फेक्टर ग्राफ पेपर वर्ती, ह locked five some से छाचे consists क्यू बार ड्रॉ केला तो माला ग्राफ पेपर वर्तीच स्केल ग्यूँन आइकन फाइंड दे रिजल्टंट चा मैगनिटूड आइकन फाइंड की रिजल्टंट चा वैल्यू काया है ओके तो दिजस्ट ट्राइंगल लॉफ वेक्टर एडिशन सगेंद महीत ये ट्राइंगल लॉफ कसा यूज करेचा पहला वेक्टर संपला की दूसरा वेक्टर स्टाट जाला पाईजे त्याला आपन बनतो की वेक्टर्स आर टेकन इन ओर्डर पहला संपला की दूसरा चलू आता ट्राइंगल लॉफ खुप वेडा वापर ला सक्सेसिवली ता बनतो पॉलिगॉन लॉफ तो पॉलिगॉन लॉफ कधी वापर है जा पॉलिगॉन लॉफ एक प्रकारें ट्राइंगल लॉफ चा एकसेसा जासतरव वेक्टर आस्तिल तीन, चार, पाच, दाह, पंदरा कितीपन ता पॉलिगॉन लॉफ वापर तो अपन खुप सारे वेक्टर आस्तिल तर एक incomplete polygon बनतो and resultant is given by the vector drawn from the starting point of the first vector to the end point of the last vector हा resultant बनतो but जसा भी सांगित ला triangle law and polygon law are more of graphical law याचा वर्ती numericals बनने चे chances कमी है numerical त्याचा वर्ती बन दिलना याचा तनी formula बनना रहे and the law that is analytical that is parallelogram law so now we will discuss more on parallelogram law what is a parallelogram law parallelogram law in fact graphically and analytically दोनी वे नी solve करता है parallelogram law strictly two vector additions हाडी बापर तो two vector addition ज़र तुम चागड़े दोन vectors अस्तिल vector p bar अनी vector q bar ज़र आपले कड़े दोन vectors अस्तिल तर याँ दोन vectors ला ज़र काया आपन initial points common ठ्यून त्यनना अशा fashion मदे ठ्यूल initial points same point ला ठ्यूले initial तैंचे points अनी अशा fashion मदे ठ्यूल अनी ज़र मी parallelogram complete के ला parallelogram complete करने easiest p ला parallel तिक्टोन ड्रौ करायचा q ला parallel इथुन ड्रौ करायचा ज़र मी parallelogram complete के ला तर resultant is given by a diagonal आथा diagonal तो दोन आस्ता तो कोंता diagonal चूज दाट diagonal जो या common point मनना पास होतो जैंचे ओके रेड कदर चा मी जो ड्रौ करतो this is our resultant vector या parallelogram लोनी अपले कड़े provision आसा था कि resultant चा डायरेक्ली formula मिलतो आपले डायरेक्ली value मिलू शक्ते without even drawing the figure figure न ड्रौ करतास resultant मिलू शक्तो आसा प्रोविजन आए आसा derivation आपन करून दस लोए अंटा derivation चा आसा होता p square plus q square plus 2p q cos theta okay very important result parallelogram लोचा this result gives you basically the magnitude of resultant कि resultant ची value का यासते but resultant ची नुस्ती value काड़ून अर्थन आही काण कि resultant हाई एक vector आसतो vector plus vector vector मिलना रहे so त्याला direction पन असना रहे मा तो direction कशी काड़ना रहापन जर याद दोन vectors मदे angle theta आसेल तो resultant p बरोबर किती angle बनोतो है q बरोबर किती angle बनोतो है तो angle जरके आप लाला समझला तो आपन direction सांगू शक्तो कि तो हाँ तो p बरोबर 15 degree है और उर लेला q बरोबर है so आप लेला p और q चा respect to angle काड़ता यह उँ शक्तो का तो यह यास तेला पन एक formula है कही जड़ान चा misconception आसता कही जड़ान बनतात तो पैरलेलो ग्राम मधे जर नुमाल मी हिंट देतो एक कि जर दोन adjacent sides इकवल आसतील तरस्त अंगल बैसेक्टर आसतो तरस्तो equally split करेल बट ही sides आशी वाडेल बगा मी color change गरून दाखो तो ही side जरके मी extend के लिए आशी वाडवली तर आता या दोगांचा पैरलेलो ग्राम थोड़ा आडवा बनेला सा आडवा आणि आता आडवा बनलेला पैरलेलो ग्राम सा resultant थोड़ा सा मोठा वेक्टर कडे tilt करतो इट इस तिल्टिंग टूअड़्स मोठा वेक्टर ओके? तो दोन वेक्टरस तर रिजल्टेंट था फॉर्मिला था है बट वाट इस दा फॉर्मिला आफ़ा टैन अल्फा चा फॉर्मिला का है तैन अल्फा मझे एंगल मेड विद P वेक्टर तर तर फॉर्मिला सा है Qsinθ अपान P प्लस Qcosθ एक लक्षा टेवा जो टर्म इस लेटड आहे जो टर्म इस लेटड आहे तीयाचा बरोबरचा एंगल अस तो हाँ हां एंगल रिजल्टेंट नी कोणा बरबरबरबना वले isolated हां isolated मझे करते ना एकटा है तो तीयाचा बरबरबरण न साइन न कोस है तो resultant नी angle बनावला है vector n बरोबर, इथा m अणी n दोन vector add जाले आसती है, हाँ vector m आसल, हाँ vector n आसल समझा, तर हैंचा जो addition आसल, तो resultant जो vector आसल, हाँ resultant वेक्टर, जर total angle theta आसल, तो resultant n बरोबर किती angle बनावला है, तो angle phi आ है, तो angle alpha is the angle made with isolated vector p, तर तुम इत सांगा, जर व्य बीटा काया से लिए figure बनाव, या figure बनाव, tan beta काया से लिए, tan beta is the angle made with q, so q ला isolate करूँ टाका, q लेक्टा सोड़ा, ठीक है, मार है रहला p, तन काया स्टो sin by cos, tan beta is sin by cos, tan beta is sin by cos, लक्षा ठ्रेवना से बनतो है, sin by cos, आणी जो beta, हाँ q बरोबर चा vector, so q isolate के ला रहला p, so p interchange करूँ, you get tan beta as well, okay, so tan alpha, tan beta दो नीचे formula पाठस करेची गरेचे काई गरज नहीं, एक angle करूँ तसरपन, तुम्ही theta minus alpha करूँ बीटा करूँ शकता, but महिती असन गर जेदा, कानकि direct list तुम्हाला दिला तो beta चा formula, तुम्हाला समझ लपाजले काय प्रकारा है, parallelogram law नी resultant मिलतो angles मिलतात, हे सगर ठीक है, यह चा मादे questions खूप विजारू शकतात, आणि है चात tricky, tricky question बगा कुटे विचारतात, tricky question यह particular formula वरती विचारता, काय विचारतात बगा मी next slide वरती दाखोतो तुम्हाला, असा मनतात, कि P bar आणी Q bar आशे काहितरी आहेत, कि त्यान्चा resultant जोई ना बगा मी तुम्हाले neat figure draw करूंदा खोतो, आसा विचार लेला सता, P bar आणी Q bar, आशे काहितरी आहेत, कि त्यान्चा resultant जोई आहे, resultant तो P ला perpendicular है, resultant हा P vector ला perpendicular है, हाव एक्टर P आहे, छोटा सा, हाव एक्टर Q आहे, इकड़े साल लेला, त्यान्चा अंगल थीट आहे, परपेंडिकुलर है, resultant जावेस पीला perpendicular दिला, तुम्हा अप्रोच काहे बाइजल समझों दियो, तुम्हा अप्रोच काहे बाइजल, एक तर, बिना डोक्या चा अप्रोच, मैंजे, फॉर्मिला अप्रोच, टैन अलफा, इकवल्स टू, काहे फॉर्मिला आपन, P बरुब 90 डिगरी बना होतो है, तो, टैन 90 अना रिकता, टैन 90 इंफिनिटी आसता, टैन 90 इंफिनिटी आसता, मैंजे, डिनॉमिनेटर बेसिकली, खुब छोट आसता है अर्थ, मनुदास नंबर मोठा हो इलना, यह अर्थ, P प्लस Q कॉस थीटा, यह 0 आहे, आसा कडाला अपलेल, P प्लस Q कॉस थीटा, 0 आहे, ही, इंपोर्टेंट कंडीशन मिलता, अपला, वेरी वेरी इंपोर्टेंट कंडीशन, ज़र कधी क्वेस्चन मदे दिला आसे, resultant is perpendicular to any one of the vector, तो, टैन अलफा सा formula वापराई चानी, डिनॉमिनेटर, 0 करना सा प्रयतन कराई जा, यह चात नस तु वेक्टर P बार, I will change the color, वेक्टर P बार, वेक्टर P बार, राइट डिरेक्शन मदे, अनि वेक्टर Q बार यहा डिरेक्शन, यहा दोगांचा resultant, ज़र वर्ती हेता सेल, ज़र resultant वर्ती हेता सेल, तो, मी आसा विचार करतो, हैता अर्था तैंचे horizontal component, कैंसल होता सेल, मणुन So, P राइट डिरेक्शन मदे, P राइट डिरेक्शन मदे, ता Q चा, Q हाजो Q है न, तियाचा इकड़ चा अडवा component जासेल, तो कैसेल, Q cos of 180 minus theta हसेल, हे दोनी एक में करना cancel करना रे पाई जेल, तरस resultant मदे जाईल, मंजे, P should be equal to Q cos of 180 minus theta, that is, P should be equal to minus Q cos theta, if you take minus Q cos theta on the other side, P plus Q cos theta, again becomes 0, same thing you get, one was the formula approach, other was the concept approach, कि दोन वेक्टर मदे जाला है, so या वेक्टर चा, इकड़ चा component या वेक्टर ला cancel केला पाई जेल, मंजे, उल्ले ला component वर्ती जाई, और इथा resultant ची value काई अना था, resultant ची value, R ची value, मी काई मनुशकतो, कि Q चा, एका component नी, P ला cancel करना sin 180 minus theta, परवर या एंगल चा, हा, cos अस्तो, तो वर्ता sin अस्तो, और Q sin 180 minus theta, is obviously sin theta, so Q sin theta is the resultant, and P and Q cos theta are basically cancelling out each other, so addition of vectors, मदे साधे साधे questions जर कहा आले, तर obviously simple approach अस्तो, बट जर हैचा twist केला, तर हा एक twist, normal है, सगया question मदे, आउघड question, addition मदे हा चास्तो, कि resultant is perpendicular, आशे condition देले असतो, ठीके, so addition मदे तुम्हाला महिती पाई जल, previous slide चे दोन formula, resultant सा formula, आणी alpha, beta चे formula महिती पाई जल, तुम्हाला हेपन महिती पाई जल, resultant angle bisector न असतो, वेगवेगल असतो, आणी तुम्हाला सगले special cases महिती पाई जल, special cases में तुम्हाला quickly संगतो, special cases, it will save your time, CET मदे, special cases जर P आणी Q, magnitude wise equal असतो, okay, let us say, तैन सा magnitude equal है, दोगान सा magnitude F है, तर बगा, case 1, case 1 बगा, जर P आणी Q बार एक में काना parallel असतो, P आणी Q बार एक में काना, parallel असतो, P आणी Q बार एक में काना, पारलल असतो, तर ता तो तो पाने, FF एड जाला, simple, so पहिला case जाला, दूसरा case, जर P आणी Q बार एक में कान बर-बर 60 डिगरी बनवात असतो, P आणी Q बार एक में कान बर-बर 60 डिगरी बनवात असतो, P आणी Q बार एक में कान बर-बर 60 डिगरी बनवात असतो, P आणी Q बार एक में कान बर-बर 60 डिगरी बनवात असतो, P आणी Q बार एक में कान बर-ब अजुन कमी जाला resultant भगा, जर ते दोन वेक्टर P bar और क्यू बार एक मेकान बर बर 120 degree लाग, बत इक्वलेत F F 120 degree, resultant is, resultant is only F, resultant सा magnitude is only F, okay, बार लिणा चुकिछ, मी magnitude बदल बोलत है फक्त, I will erase this part, जर ते 120 degree लासतील, the resultant will be only F, जर ये case गिवापन, जर ते 150 degree लासतील, 150 degree, resultant काईल, 150 degree लासतील, तर, आता बगा, 150 degree ला नहीं, 150 degree ला तुमाला solve करा वाला गयल तिकड़ा है, आता 150 is not a special case, मैं actually 30 चीज़ असी तुमाला case नहीं दे लिए, तर स 150 चीपन नहीं देना गए, 150 मदे solving required रहे, so 150 मदे आलास जर काई question, तो थोड़ा सा complicated होई, P square plus Q square plus 2 P q cos 150, solvable है, impossible नहीं है, बट तो थोड़ा सा complicated होई जाहिल तो, ठीक है, थोड़ा सा complicated होई जाहिल, मनुन shortcut, मनुन learn नगा करू, काई गरज नहीं, erase, आणि directly last case होई, यी case last case होई, angle, दोगान मदे, जर, 180 असील तर, P bar आणि Q bar, opposite असील, equal opposite, resultant 0, तुम्हाला डाइरेक्ली महिती पाई जाहिए, काई उपयोग होई तुम्हाला है तुम्हाला मी सांग तो उपयोग का है, बगा, question असा आला, या ब्लॉक वर्ती, 2 forces are acting, 20 N and 20 N, acting at 60 degree, काई करना तुम्हीं, you will take resultant as root 3 into 20, 20 into root 3, 20 into root 3 कीती है तो 34.6 N, within 2 seconds तुम्हाला आंसर ये, तुम्हाला महिती है, दोन equal forces 60 degree ला काई करू शकता, या ब्लॉक वर्ती, 100 N is acting, 100 N is acting, what is resultant, दोन equal forces है, एक्वल लाज हा formula वेलेड, equal 90 degree लाज है तुम्हाला रूट 2 F, root 2 F मैंजी 141 N, 100 into root 2 के लमी, 141 N, मध्य act वेल तो, चला, या particular object वर्ती, एक force ही थाक्ट होतो है P बार, दुसरा ही थाक्ट होतो है, दोनी equal magnitude मध्येद, आणी resultant तुम्हाला angle 120 degree है, सो हा सम्जा आसेल 50 N, हा पनासेल 50 N, resultant का वेल 50 N, या रूट 2 F, that's it, because 120 ला F रहतो, बगा, मि तुम्हाला दाखोतो है, 120 degree ला, resultant नुस्ता F रहतो, 90 degree ला, root 2 F रहतो, 60 degree ला, root 3 F रहतो, 0 degree ला, common sense रहतो, F plus F 2 F, anti-parallel ला 0 होतो है पना common sense है, मध्य थीन important है, BCD important है, समझता है, so these are the important cases in addition, so addition वरती बर्यास वेल सालदो, आपन 2-3 मिन्ट, बढ़न 10 मिन्ट धाल यासती, let's move to multiplication, product, vector multiplication, vector product, दोन प्रकार चासतात, एकाला आपन मन्तो scalar product, एकाला मन्तो vector product, सग्यान नम हाहिती है, scalar product, vector product, सग्यान नम हाहिती है, also called as dot product, also called as cross product, P bar dot q bar, आणी थे P bar cross q bar, P bar dot q bar dot product, strictly it will give you a scalar, तो तुमाल एक scalar देऊशक्तो, it will never have a magnitude, it will never have a direction, sorry, it will strictly give you a scalar quantity, तो तुमाला scalar देऊशक्तो, that is the use of scalar product, आणी हाँ तुमाला एक vector देऊशक्तो, R bar, बरे जनल लिताता स, P bar cross q bar is P q sin theta, P q sin theta, चुकी चाहिते, आणी तुमी लिता, P bar cross q bar is P q sin theta, ही अ टेक्निकला चुकी दकाहिती चाहिता स्तेक्मेंट है, ब्कॉस तुमी लेफ्साइड डाएक vektor, राइक लाएक vektor, राइक लेक कराहिता ς तुम्हटेश्नाइल लाहिचा स, एसलेहिचा आसलेहिचा, P bar cross q bar is P q sin theta, आणी वहर, खेर, आरबर, चाहा पाम रूल महीं त्यात तुम्हाले रूल्स सो राइट थम रूल, स्कुरू रूल, पाम रूल ने तुम्ही रिजल्टन ची डायरेक्शन काड़ू चकता स्केलर प्रोड़क्ट वेक्टर प्रोड़क्ट चेहे बेसिक जाल कि नकी तेचे प्रॉपरीटीज चायत, तेचे एब्लीकेशन कायत कायत आप्लीकेशन वर्ती प्रश्ण बद तिल, एब्लीकेशन आप sì MON, भूल काना लेह नाई साथी काही ही प्राप्लेम नाहीं मंझे डिस्ट्रिबिट लॉँबै करता, आप डिस्ट्रिब्यूट करता ये तो ब्रेकेट वरती, डिस्ट्रिबिट लॉँबै करता प्रापर्टी नंबर 3 जर P bar dot q bar P q sin theta से P q cos theta से तर पर्पेंडिकुलर वेक्टर एंटी पर्पेंडिकुलर वेक्टर ची काई सीन होई तो पर्पेंडिकुलर वेक्टर मदे तो नुस्ता P q होई कानकी cos 0 1 आस तो पर्पेंडिकुलर ला P bar dot q bar सरल सरल 0 होतो ही आपले आयुशतली सग्यातली महत्वाची केस आही तू वेक्टर पर्पेंडिकुलर आहेत की नहीं चेक करने ची कंडिशन आहे ही दोन वेक्टर पर्पेंडिकुलर आहेत का नहीं हे चेक करने सेट इज वापर तो पन डॉट प्रप्रदक्ट जीरो एतो एक और अनि अंटी पैरलल अस्तिल ता P bar dot q bar is minus p q अंकी कोस वाणी टीज माइनस वाण तीसरी प्रपर्पर्टी जाली सा उथी प्रपर्टी थेंचा यह सेम सेम वेक्टर ची पर dot p bar जार खो मी करायला गेला वेक्टर चा dot product with itself is p square तैसा magnitude जा स्क्वेर लक्षा थेवा आपन dot product चे प्रपर्पर्टी जा बगतो है तो अब्व 1 उत्तर आसता कासा काई 1 आसता तो आपन अंत्ता भगितले सेम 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 स्क्वेर आसतो सेम सेम i dot i चा magnitude square i चा magnitude 1 चा magnitude तो unit vector i dot i, j dot j, k dot k, one आसतो मात्र i dot j, j dot i, i dot k, k dot i, j dot k, k dot j हे सगड़े वेगवेगड़े i, j, j, k, i, k, j वेगवेगड़े सा dot product 0 उस्तो का 0 उस्तो विकॉज हे सगड़े एक मेकानना mutually perpendicular सत i, j, and k mutually perpendicular और परपेंडिकलर वेक्टर सा dot product 0 उस्तो और शिक्स तेंड लास्ट प्रॉपरिटी अशिया है qx i plus qy j plus qz के या फैशन मदे वेक्टर स दिले आस्तील ततेंसा dot product कसा कड़ाई सा नुस्ते coefficients multiply करत सुटा px qx plus py qy plus pz qz will give you the answer only multiply coefficient मैंजे पहला पहला दुसरा दुसरा तिसरा तिसरा एक क्विकली एक्जांपल पन सौल करतो जर दुमाला दोन वेक्टर दिले त 2i plus 3j plus 5k आणि दुसरा वेक्टर घ्या i plus 4j minus 2k तो हैंसा dot product काईल p bar dot q bar काईल तो 2 into 1 2 कसाला हा 2 into हा 1 i dot i तो घ्याई चास ने तो तस अबन वन आस्तो 3 into 4 12 5 into minus 2 minus 10 तो 2 आणि 12 14 minus 10 इस 4 तो आंसर इस 4 कुटला दिरेक्शन मदे तो दिरेक्शन नस्ते तो तो स्केलर आस्तो हां स्केलर product है स्केलर product चे है सहा properties आए है properties तुमाला अक्रावी चा बुक मदे पन दिले आए बड जस्ट quickly revise कर आपने within 2 minutes आशेच वेक्टर चा properties है आता वेक्टर चा properties बगू वेक्टर प्रोड़क्ट चा वेक्टर चा प्रोपर्टी बगा प्रोप्स आफ वेक्टर क्रोस प्रोड़क्ट इथुन चालू करतो रिवर्स मदे फर्स्ट प्रोपर्टी प्रोप्स मदेढ्यक कर लोगों स writes कर देफिएं प्रों चालू झालू रिवर्सम प्रोड़क्टर क्रोड़क्टर कार ₲?" चालू कुवरक्टवक्टर एफ बट्रे सेकर फ्रोपर्रलाख आपने प्रों में थेस्ट और प्रोपार। Q चे magnitude same आहे, no doubt, but they are not obeying commetitive law, this is the first property, let's move to property number 2, property number 2 थी distributive वाली, तो इथे distributive ओबे होतो कहे, मंजे P bar cross Q plus R आसे ना, I can easily distribute it over the bracket, P cross Q plus P cross R करता है, तो no problem, property number 2, तिसरी property काहे होती दिख़े आठ होते, cases होते, P cross Q जर A parallel आसेल तरका है, B perpendicular आसेल तरका है, C anti-parallel आसेल तरका है, तो भगा, तुम्ही इथे mistake करता है, नॉर्मली, तुम्हाला विचालना P cross Q काहे है, तो तुम्हाला सर 0, काणकि sin 0 है, बट इथे लक्षा ठेवा, P cross Q हाई के vector आहे, आणी vector आसेल आमोड़े, जर तुम्ही ताला 0 मना तासेल तरी ताला 0 vector मना, option मद एव शक्त P bar cross Q bar for a parallel vectors is, 0, 0 vector perpendicular, परपेंडिकुदर vector, none of this, काही तर्यासा आसे, 0, तो अंसर टिक करूँ जाल तुम्ही, काणकि तेच A आसेल आरे, बगा, काहे विचार ले, P bar cross Q bar हाँ vector product है, तो अंसर पन वेक्टर आसल पाई, तो P bar cross Q bar will be 0 bar, 0 vector मनता पन जाला, null vector, आणी तस अंटी parallel लापन, P bar cross Q bar हाँ 0 bar आसे, बट, perpendicular लापन, P bar cross Q bar हाँ R bar आसेल, महीत नहीं काहे तो, बट तेचा magnitude असना रे, 0 P q, काणकि sin 91 अस तो, P bar cross Q bar will be a new vector R bar, जैचा magnitude असे, 0 P q, ही जाली तिसरी property, सा उथी property अपली I, J के वाली, प्रॉपरिट इकदम सिंपल है, I cross I, J cross J, K cross K, इथे तिकड़े 1 होते, इथे 1 होते काहे, इथे मात्र ते 0 आहेत, इथे 0 बार आहेत, इथे 0 बार आहेत, इथे पर वेक्टर असना, cross product ला तुम्ही scalar बर बर आयूश्यात compare करूं नहीं का, cross product should always be compared with a vector quantity, so I cross I, J cross J, K cross K is always 0 बार, but if you are dealing with different I, J, J, K, K, J, तो तुम्हाला हा रूल महीती आसेल, probably तुम्हाला शिकावला जासेल, कि तुम्हाला हा सर्कल चा रूल वापराइस, I, J, K, मझे, जर आपन या सर्कल वर्ती clockwise फिरत आसू, ता आपन तेला positive treat करतो, anti-clockwise फिरत आसू, तो ता negative treat करतो, बंजे का है, कि I cross J is K, positive, no problem, J cross K is I, no problem, positive, clockwise फिरतो है, K cross I is J, no problem, but ultra जाता सीन में, ultra जाता सीन में, J cross I, ता minus K, K cross, sorry, I cross K, ता minus J, आणि K cross J, ता minus I, आचे reverse मदे फिर लो था negative, forward मदे फिर लो था positive, हे लक्षा टेवा, sign conventions, clockwise positive, anti-clockwise, anti-clockwise negative, ठीक है, आणि सग्यात महत्वाची property, cross product मदे आहे, कि जर P bar आणि Q bar या fashion मदे दिले अस्तिल, PX, थमबा, जर P bar आणि Q bar तुम्हाला या fashion मदे दिले अस्तिल, PXI plus PYJ plus PZK, आणि QXI plus QYJ plus QZ के आशे दिले अस्तिल, ता तुम्हाला महितिया सेलस, कि P bar cross Q bar तुम्हाला इटर्मेरेंट चा format नी काड़ाई से, I, J, K, इथे mistake होते है, नॉर्मली, कि जो पहिला वेक्टर त्याचेच कोईफिशेंट ठेवा, क्याचेच मजे PX, QX, PX, PY, PZ, जो पहिला वेक्टर त्याचेच ठेवा, दूसरे चे नंतर ठेवा, QX, QY, QZ, और एवरिवन नो हाँ टो सॉल्व दिस, हे सांगनेची काई गरज वाटत नहीं माल, ठीक है, ये सॉल्व करों, यू गैट अ वेक्टर कॉंटिटी, आतो दोन दोन प्रोडक्ट्सा यूस काई बगावा, आपन यूस शिकू, कि मक्की मक्काई उप्यो गई या दोनी प्रो पहले डॉट प्रोडक्ट चेभू, जनता क्रोस प्रोडक्ट चेभू, पहला एप्लिकेशन आहे, टू फाइंड एंगल बिट्वीन टू वेक्टर्स, दोन वेक्टर मदला एंगल काड़ाईचा आसेलना, तो हाँ बेस्ट वे आहे, इनफाक्ट क्रोस प्रोड़क्ट पन परता है तो, क्रोस प्रोड़क्ट नी पन एंगल काड़ता है तो, बट डॉट प्रोड़क्ट रिलेटिवली इजी आहे, बगा कासा काड़ाईचा, डॉट प्रोड़क्ट नी वेक्टर, डॉट प्रोड़क्ट नी वेक्टर मदला एंगल कासा काड़ाईचा, हाँ तो फा आइ माइनस जे प्लस 3 के दोन वेक्टर दिले तुम्हाला काढ़े चे तैंचे तला एंगल अत्त सॉल करूंदा आखो तो पटकन एक्जाम्पल तुम्चा काम एउड़चा है कि डॉट प्रड़क्ट ग्याये चा दोन मेथड नी एक मेथड कन्वेंचनल फॉर्मिला मेथड PQ COS Theta वाली और दुसरी मेथड आपली प्रड़क्टी वाली जर्ड़ PX IJK format में दिला से तरह आपन कसा fashion में दिसाल करतो P x q x 3 x 1 3 4 x – 1 – 4 1 x 3 पर 3 तो एक आंसर येता 2 एक कन्वेंशनल मेथड नी आंसर 2 आले दुसरा मेथड नी आंसर काया ना रे तो P q cos theta पट P चा मैगनिटूड काये P चा मैगनिटूड 3 square 4 square 1 square root 26 आणि Q चा मैगनिटूड काये तो root 1 square 1 square 3 square मैं जी root आकरा 1 square 1 square 3 square root आकरा इन्टू cos theta जे महित नहीं आपला तो cos theta कासा कारता है 2 upon root jk आहे ते 260 आणि 286 जे काई आंसर है cos inverse मदे Don't worry CET मदे तुम्हाला decimal solve करून पॉइंट काढ़ाईची गरज नहीं answer inverse मदे ठेवलेल आसे ठीक है In fact question मदे number आशे दिले आसे तिल कि तुम्हा answer खुब simplify हुन जे मजे standard number इल कि cos theta is 1 by root 2 कि मा cos theta is root 3 by 2 जेने करून तुम्हाला solve करून standard number ली ताईल 30 degree, 45 degree, 60 degree, 3rd जे काई आसेल ते So first way ता कढ़ाला आसेल first use कढ़ाला आसेल पहिला use आहे to find the angle between two vectors randomly दोन vector देलील आसेल ते चतला angle पठकन कढ़ाईचा जर तुम्हा लग चांगला आसेल तर दोन vector चा dot product 0 यह उन जातो दोन vector चा dot product 0 यह उन जातो त्या चावेश तुम्हाला समझ तर यह 0 यह तो यह मंजे cos 0 कदी आसतो चावेश theta 90 आसतो तो दोन vector perpendicular रहेश बट यह उन चांगल लग नसता दर्वेश लेट्स मूव तो second property property no.2 आहे to find बगार ही दोन प्रोपर्टी चाली की तिकड़ चा दोन मसंपला to find projection shadow किमा component of one vector on other एका vector चा दूसरा vector वरती shadow किमा component किमा projection काडाईज है जासे कि समझ हाँ P bar है आण इहाँ Q bar तुम्हाला विचार ले find projection of P bar on Q bar ठीक है method simple है तुम्हाला जर काई विचार ले कि P bar चा Q bar वरती shadow की ती पड़ेल तबगा काय करेचा P bar न Q वरती perpendicular draw केला में तहाँ yellow color चा shadow वड़े हैची length विचार ले एक तुम्हाला scalar मदे विचारतील आण इज़र question difficult करेचा वेक्टर मदे विचारतील की component vector form मदे काड़ा मी तुम्हाला सांग तो ते yellow color ची लेंद कशी काड़ेची सग्रात easy method है P cos theta करा Just do P cos theta P ता cos component बट ही method सालतस नहीं कांकि angle दिलेला नास तो दोन vector दिलेला असता कसा काड़ना है त्या मोड़े आपन काय करतो P cos theta correct method है पन angle दियाला पाईजी होता angle अस दिलेला नास तो त्या वेस तुम्ही काय करता तुम्ही जस्ट Q नहीं multiply divide करता यालस Q नहीं multiply divide करता आणि B bar vector है 3i plus 4j plus 2k आणि विचार ले A bar on B bar चा projection काड़ा projection find projection of A bar on B bar काय कराईचे A bar on B bar काड़ाईची तब पहले दोगां चा dot product कराईच 3 into 1 3 3 into 4 12 4 into 2 8 तुम्हाला समझ लेगा divided by जाचा वर्ती shadow काड़ाईच तैसा magnitude B चा magnitude करा magnitude 3 square 4 square 2 square करून भगा root 29 ये तो आंसर काईल Tevis upon root 29 Tevis upon root 29 आंसर मिलालपन संपला विशे पट यह मेथड मदे काय आपन भगितल है कि आपन length of shadow काड़ी आपन तेची value काड़ी कधी-कधी question difficult करनेया साथी काय करू शकतात question difficult करनेया साथी what can be done is तुम्हाल आसर देतील हाँ vector P bar हाँ vector Q bar आणी P bar चा Q bar चा along vector काड़ा P bar चा along vector काड़ा सो तुम्ही काय करू शकता How will you find vector P bar along Q bar तेथा किती component है पहले ता काय कराईचा तेची length काड़ूंगे इचे कशी काड़ीची length तुम्हाला P bar dot Q bar upon magnitude of Q तुम्हाला काय तरी value मिलल XYZ value मिलल जशी मगाशी मिललली काय तरी number मिलल आता अपले आला नंबर मिलला मझे आपले तेचा magnitude मिलला आपलेला magnitude मिलला P bar चा इकाड़ श्यडव मिलला आता direction पाईचेल तो direction Q bar देल Q bar तेचास magnitude ने डिवाइड करूं टकला तुम्हाले unit vector मिलल Q bar चा Q bar चा unit vector बगा लाल दाखो तो हम यह unit vector तो unit vector direction चा काम करेल magnitude चा काम करेल दोगना multiply करा component का सा मिलल component of P bar on Q bar will be Q चा unit vector into P cross Q upon Q चा magnitude this will give you the answer तो आशा वे नी तुमाला even magnitude नुस्ता value विचारला तरही solve करता है आणि कदी-कदी vector विचारला तरही solve करता है हे दोन महत्वा चे properties होते आणि रहले आता फक्त कि cross product चे properties applications of cross product बगा एकदम fast मदे सांगत applications of cross product पटकन दोन मिंटाचे काम है दोन application है विशे संपेल first आहे to find vector perpendicular to two given vectors तुमाला question मदे दोन vector दिले आसती प बार आणि क्यू बार आणि विचारला या दोन vector लाँ perpendicular आसा vector find करा तो या दोन vector ला perpendicular vector काड़ाई जाशिल cross product is answer आपला so cross product गहीचा तो vector या दोगा नहीं perpendicular आसतो in fact दोन vector perpendicular आसता एक p-bar cross q-bar आणि एक q-bar cross p-bar जो खाली आसना दे so how to find a vector perpendicular to two given vectors just take the cross product simple है but but कदी-कदी विचारतेल to find a unit vector perpendicular unit vector काड़ाई जाशिवर्ण सकाए कराच cross product काड़ाई जाए त्याला unit काड़ाई जाए उनिट काड़ाई जाए कुटला ही vector ला unit काड़ाई जाए त्या वेक्टर ला त्याचास magnitude डिवाइड कराई जाए त्या वेक्टर ला त्याचास magnitude डिवाइड के लाए कि you will get a unit vector so समझा मैं तुम्हाले एक example solve कुरूंद दाखो तो P बार आ है i plus j plus k Q बार आ है 2i plus 4j plus k और तुम्हाला विचार लाए find a unit vector या दोगान ना ही perpendicular पहला काम काय करे जा तैन सा cross product गे जा 1 1 1 2 4 1 कसा गे जा cross product महिती तुम्हाला i into 1 minus 4 is minus 3 i j into 1 minus 2 is minus 1 plus 1 j k into 4 minus 2 is 1 k sorry 2 k सो हा जाला तुम्हा वेक्टर P bar cross q bar ला perpendicular मझे जर हा तुम्हा P bar आसेल हा तुम्हा q bar आसेल तुम्हा आत्ता कुटला वेक्टर काड़ लाए तुम्हा दोगान ना ही या इनफाक्ट या प्लेन ला perpendicular वेक्टर काड़ लाए हाँ पन आपलेला तो नहीं विचार लाए आपलेला विचार लाए तैसा unit vector आपलेला विचार लाए कि आपलेला विचार लाए और प्लस 1 बाई रूट 14, j, plus 2 बाई रूट 14, k, हाँ वेक्टर जाला यूनिट वेक्टर परपेंडिकर, परपेंडी केदर, पन्ट एचा पुढे जैसा magnitude अस तो P Q sin थीटा और यह नक्की का है अस तो P Q sin थीटा तर यह दोन वेक्टर नी बन लेला parallelogram जो है त्या parallelogram चा area अस तो हाँ ओके हाँ प्रॉपर्टिया है तो area of parallelogram कसा देऊ शकता अपन area of parallelogram can be given by P bar cross Q bar चा magnitude कदी-कदी confuse कराएला P bar Q bar directly देनार ना ही तुम्हाला देतील point A चे coordinates, B चे coordinates, C चे coordinates आणि मंतिल की आता D चे coordinates आणि मंतिल तुम्ही parallelogram चा area काड़ा तो त्या वेस तुम्हाला AC काड़ाव लगे आणि A point पसना AB काड़ाव लगे दोन वेक्टर सेम पसना सालू होना रे काड़ाई चे आणि तेन सा cross product गहीजा आणि magnitude कराई से कदी-कदी एक step पुढ़े जाओन विचारतील area of triangle की ती आसे तो parallelogram चा exactly half आस तो symmetrical अस्तकारण की area of triangle विचारला तो simply it is half P bar cross Q bar सा magnitude अजुन पुढ़े जाओन आसे पन विचारू शक्तात की what is area vector area vector so area vector मझे काए कि जर विचारला की parallelogram सा area vector काए तो parallelogram सा area vector मझे नुस्ता P bar cross Q bar जो आर बार आस तो तोच ठेवाई जा तेला magnitude मने convert कराई जा नहीं तो area हापन एक vector आ है तुम्ही बगित लाए planes मने अज आसा direction का शास्ती plane ला परपेंडी कदर so अजर area vector विचारला तो जास find P bar cross Q bar that will give you area vector and if area is asked तो take its magnitude, magnitude will give you the area का value so this was all about scalars vectors, very simple topic one mark confirmed है CT ला, एक mark का शंबर टक के पढ़ला भाईज यह चा मदे तुम्ही अल्रेडी हे vectors हा topic Maths मदे खुब detail मदे शिकला जाहत but hey, मैं खुएक लीजे, अक्रावित होता थे संगितला है so this was all about scalars and vectors guys, we will meet in the next session now, चलो